अपनी जमीन देनी होगी कर तब का समय है आप सब के पास अवाज टीवी की बंद कर देती है क्योंकि मैंने अपना व्लॉग बिनाना है तो टीवी की आवाज बहुत जाद हुँची थे तो मैंने का चलें इसको करते हैं बंद अपना व्लॉग मेरे व्लॉग के अंदर आज क्या है मैंने पहले तो घर के सफाईयों से शुरू करना होगा क्योंकि मैंने घर में अभी काफी ज़्यादा बच्चे गें मैं स्कूल तो जब स्कूल बच्चे चाते हैं तो उसके बाद माने हिम्मत पकड़नी होती है कि उठों आज करना होता है अपने बाई को नाश्ता देना होता है उसके बाद थोड़ा सा टीवी पे अपडेट्स वेरा चेक करती हूँ या अपने फून पे अपडेट्स वेरा चेक करती हूँ तो पिर उसके बाद उठती हूँ तो उसके बाद मैंने अपना काम करना होता है तो काम करने के लिए उठी हूँ अभी तो मैं रहा चलें आज आपको भी दिखाती हूं कि मेरे काम करती हूं और क्या-क्या मेरे काम के अंदर आता है वो इस तरीके की चीज़ें सर्दी बड़ी होगे जनाब आपने अपने स्किन का हया रखना है पानी जादा पीना है जो कि अब हम क्या करें डाक्टर के पास बाग रहे होती है मैं एक चीज़ बताती हूं अभी आवेट करें सफाइयां तो होती रहेंगे लेकिन सफाइयों के साथ अगर मैं आपको एक टिप बता दूं अच्छी सी तो आप मुझे दुआएं देंगे कि चले बाजी अच्छी है ज चैनल जी मैंने टीवी कोई बंद कर दिया है यह वैसलीन की डबी तो हारे के घर में होती होगी मैं जरा ऐसे सजाती हूं जैसे वो टीवी में दिखा रही होती है अच्छी कोई भी ले लें अगर आपके पास नीले रखने वाले नहीं है तो आप साधी डगकन वाले भी ले लेती हूं पहले तो आपके पास होनी चाहिए यह डिबी उसके साथ आपके पास होना चाहिए कोई भी लोशन जो आप इस्तमाल करते हैं निविया का करते हैं मैं ब्रैंड्स के नाम ले लेती हूं कोई मसला नहीं है कोई प्रोमोशन नहीं मिलने वाली मुझा है यह जो है केर वाला है आप निविया का ले सकते हैं आप डव वाला ले सकते हैं आप जो दो तीन और बैंड्स हैं वो भी ले सकते हैं हिमालिया वालों का भी ले सकते हैं आप वैसलीन लोशन भी ले सकते हैं ठीक है लेकिन यह मैं इसलिए बता रही हूं कि मैं जो का रही हूं मैं अपन होगा ठीक है एक तो सब्दे से वैसे भी अगलर हराब हो जाता है तो यह मैंने इतनी सी ली है वैसली इन दोनों को मैंने करना है मिक्स क्योंकि हाली वैसलीन जब जब मैं अगर इसको न यो बहुत गंदी गुडी लगती है में तो एक हम्नू मिक्स पर पार बैसे ऐसे आपके पनी बॉरक करते मेरे यह चाहित अगर मैं अभी आपको दिखाती हूँ आपके सामने लगा पिरी हूँ यह मेरी हास वो टिप है वैसलीन की कॉंटिटी जो है वो थोड़ी से काम रखो और लोशन थोड़ा से ज्यादा लगा लो इस तरीके से हाली लोशन लगाओगे तो तब भी आपको मिन्ट मिन्ट बाद मुझे का मुझे फील होता है कि जैसे मेरी स्किन फिर ड्राइ होगे फिर ड्राइ होगे तो वो चीज़ नहीं होती आप इन दोनों को इस्सेमाल करोगे तो वो दोनों का रिजल्ट आपको मिलेगा तो यहां पे देखें अगर मेरा हाथ आप तो यह देखें कोई यहां पे चिप चिप नहीं फील और ड्राइ भी नहीं हो रहा है यानिके दर्मयानी स्किन टॉन के साथ से आपकी स्किन पे ऐसे टेक्सच्चर सा रहता है जैसे स्किन टेक्सच्चर होगा और आप अराम से इस तरीके के लगा के कहीं पर चले जाओ तो काफी आपके टाइम निकल जाएगा आपके स्किन ड्राइ नहीं होगी अगर कोई भी आप आम लोशन लगाती हो ना उसकिन के अंदर चला जाते हैं और उसका यह होता है कि थोड़ दे तो कि जालो तब लेटनेवाले हो तो लगा के तो सोचो हो तो पूरी रात होटी है इस भी जो मारे सेल्स हाज होता है आप री घ्र neatly क हो जो डिमच होगा की कि अःगर दूब करें कि दूब दूबारा से बनना शुरुआ हो जते है जो डिमच होते हैं तो यह चीज होती है स जाल कोई भी लोशन मक्स करो, लगाओ, रिजल्ट्स चुहाते हैं मुझे बताओ, एक हथते में आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, जिसकी एडियों में आपको काम काम उसे जान भी नहीं छुड़ा ही जा सकती हमने काम तो करने हैं, काम करने से ही होता है कि आप ज़रा अच्छा फील करते हो आपकी स्ट्रेस रिलीज हो जाती है अगर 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 हाली बैठे सोचते रोगे तो आप तो टैंशन वाली बिमारी हो जाएगी तो आप स्ट्रेस ज्यादा लेना शुरू करता हो की तो इसलिए स्ट्रेस हतम करने के लिए उठें और घर की काम करना शोरू करने की क्यों हमारे पस और कोई उप्जन नहीं है ने जैसे आपको बताया है स्टार्ट में वीडियो के के मैं हिमत पकरती हूँ मुझे काम करने के लिए है जब भी میں कोई किसी काम का रियादा करूँ तो मुझे हम्मत पकड़नी पड़ती है फिर जा के मैं काम स्टार्ट करती हूं लेकि मेरे अंदर ये भी है कि जब मैं काम आपकरती हूं तो पिर सारा करके एक दफ़ा ही लेड़ती हूं तो शाह़द धकावट ज्यादा तो हर एकी बॉड़ी डिफरेंट होती है मेरी बॉड़ी भी डिफरेंट है क्योंकि मुझे मैं पहले बहुत ज़्यादा स्लीम थी तो उसके बाद मेरा वेट इतना ज़्यादा हो गया जितना भी टाइम पिरियर्ट था मेरा प्रेगनिंसी का उसके दोरान खाना पीना तो जबात है हमने डबल ही करना होता है तो मेरा भी ऐसे हुआ मैंने भी खाना डबल किया हुआ था माशाला बच्चों की सहते भी बड़ी अच्छी हुई थी मेरी लेकि बच्चे पैदा हुए तो हैदली पैदा हुए थे जिन्षिए के जितना पही श्क्रादा करें का मैं Tech Taj कि अड़ी करना मेरे के छायद मेरे एंदर बौर्डी के तो उनको रिकवर करना शायद मेरे मरे लिए इतना असान नहीं थाมา और उसके बाद जो आपको अनसेसिया दिया जाता है उसके भी काफी जादा साइट इफेक्ट्स होते हैं जो के मुझे बार बार जाहरी बात है जितनी दफ़ा आपका सीसेक्शन होगा वो तो आपको दिया ही जाएगा और हमें नो हाउ भी नहीं होती इतनी के शायद उस टाइम मैंने इतना पढ़ा भी नहीं था और पढ़ें कैसे आपको इतनी स्ट्रेस मेरी होती है उस टाइम इतनी स्ट्रेस मेरी होती है मेरी कंडिशन इस तरीके की थी कि मैं तो जब फस्ट डे था मेरा प्रेग्निंसी का तो मेरा स्पिर्ण भी मुझसे नाराज हुआ रहता था कि बता नहीं एक टाइम क्यों नहीं दे रही इसको हुआ क्या है क्योंकि उनके तमाग में था कि बाकी भी तो प्रेगनेंट होती है ना तो उनके साथ तो ऐसे इशूज नहीं है यह शायद उनने देखे नहीं होंगे होती हूँ कि मुझे पता हो लेकिन बड़े मुझे टाइम को फेश किया बहुत जादा टाफ टाइम को निकाला और उसके बाद जब 9 महीं नहीं निकालो तो उसके बदी आयर आपको पता चले कि आपको तो पेन ही नहीं हो रहा हूरा और आपके बच्छे जो हैं वो C-section से होंगे तो वो तो पहले मुझे पता ही नहीं था C-section मैंने का शायद जाएंगे तो वो operation होगा तो ठीक है जी हो जाएगा लेकिन मुझे नहीं पता था कि operation के side effects कितने ज्यादा होंगे जो के मुझे पूरी लाइफ फेस करने पड़ेंगे सबसे जी बात तो यह है कि हम अपरेशन के बाद एक दम से पने बचे को खुद से देख पाल नहीं कर सकते है पने बचे की तो सबसे पहले तो यह होता है और उसके बाद सेकंड यह होता है कि जैसे कैसे आपकी डिलिवरी के बाद सारे प्रोसेस कलियर हो जाते हैं लेकिन आपके जो बैक पेन है ना वो नहीं जाता जितनी भी कोशिश कर लें जितनी भी मैडिसन्स खा लें लेकिन बैक पेन का मसला आपका हमेशे रहता है और वही मेरे साथ है यह देखें जी अभी मेरे हाथ पे जैसे के देखें आपको कोई ड्राइ नहीं चीज फील हो रही है ना शाहिन और चमक वियरा क्योंकि मैंने अभी काम भी किया है कपड़ो वाला काम किया है लेकि फिर भी मेरे हाथ जो है वो नरम है और इस पे मुझे ऐसे आथ लगाओ लो तो आपको लगता है कि यह ड्राइ नहीं हुआ वा आथ आपका तो यह वाली चीज अगर आप इस्तमाल करें तो मुझे लाजमी बताएगा कि आपको इसके रिजर्ट्स क्या मिले हैं काफी देर तक आपके हाथ अच्छे सास उत्रे और बिल्कुल ड्राइ नहीं होंगे ठीक है यह मेरी हाथ टिप थी जो मैंने आपको बताई है तो चलें मैं आप दिखाती हूँ कि मैंने फटटफट से जो कमरे की सेटिंग वेरा कर दी है असल में जो बिखेडा होता है ना बिखेडा या बिखेडा पाता नहीं जो भी है जो बच्छे आगे-पीछे चीज़े करके चले जाते हैं मैं बड़ा होंको समझाती हूं कि जिस जगह से आपने चीज उठाई है उस जगह पर रखो लेकिन बच्चे वे उन्होंने सुनना और उन्हें मानना भी काए है तो इस तरीके से यह है कि आगे पीछे चीज़ कर जाते हैं तो उनको समेटने में थोड़ा सा टाइम लगता है समेटना करना पड़ता है तो जब समेट चुके तो आदा घर समझें आपका जो सफाई आदी वो हो चुकी होती है तो मैं वो दिखा आप लोगों के यह चीज़ Brigy आना जाएन ऑथ सब्षयूर्द एंड हों पूरा टाइम मेरी वीडियो में उन्होंको आप में किप स्क्राइब शेयर करें ताकि उन लोगों को भी फाइदा हो ठीक है जी अपनी दौाओं में हमें याद रिखेगा आला को बहुत बहुत हुश रखे जो जो आपकी दिल के अंदर अच्छी और नेक वाइशात है नेक तमना आए अनको पूरा करें यह थोड़ी सी सेटिंग किया है अपने कमरे की तो मैंने का चले मैं आपको जड़ा दिखा देती हूं मेरे पास डबल बैड नहीं है तो इन दोनों चरपाई यह डिक्रिएशन थोड़ा सा खुद ही बनाती रहती हूं यह टिशू के जो टिशू के नहीं होते यह जो टिशू खतम हो जाता तो पिछे उसका वो गता सा रहता है यह मैंने बनाकर लगाया था और अबाकी यह वालट पेपर पिछे लगया वह है तो माशाद्या से कमराम जरे पेपर लगा के